नमस्कार फ्रेंड्स, पीस्फूल हो मैंने इन्भाइरिन्मेंट चैनल में आप सब की स्वागत है और मैं मिसस धारा अब देख रहे हैं ये एक अनार का पाउधा है और देखिए फ्रेंड्स पाउधे में कैसे फूल आने लग गये हैं छोटे छोटे कलियां आ रही है बहुत सारे कलियां आ रही है तो आज हम आपको दिखाएंगे कि अनार का पाउधा कैसे लगाएंगे इसका देखभल कैसे कर वो है और अनार की nutrition value क्या है हम लोग अनार क्यों खाते है या क्यों खाएंगे इसकी पूरी जानकरी हम इस वीडियो में देंगे तो चलिए शुरू करते हैं उससे पहले मैं एक बात बता दूँ अगर मेरा वीडियो देखना आपको अच्छा लगता है तो प्लीज सब्सक्रा करके बिल बटन को दबाईएगा ताकि मेरी हर वीडियो आप तक पहुँच सके चलिए फ्रेंद्स शुरू करते हैं सबसे पहले जान लेते हैं कि अनार के पौधा लगाने के लिए हम लोग एक कलम की हुई हरी पत्ती बाली अच्छे किसम की पौधा हम खरीद के लाएंगे अब अभी कलम की हुई क्यों बोल रही हूं इसलिए बोल रही हूं कि अगर बीज से उगाया हुआ पौधा आप लगाएंगे तो उससे में फल आने में आपको चार-पांच सल समय लग जाएगा हो सकता है कि उससे ज्यादा समय लगे और हरी पत्ती इसलिए कि अनार का पौ लगाएंगे तो उसमें आपको फल नहीं मिलेगा तो इसलिए आपको ऐसे हरी पत्ती वाली देख रहे हैं आप यह हरे हरे जो पत्ती है ग्रेंग लीप्स ऐसा एक पौधा आपको नर्सरी से लाना करें अभी इसको कैसे मिट्टी में लगाएंगे यह जान लेते हैं क्योंक अनार के पौधे को बालूई मिट्टी पसंद है इसलिए हम लोग इसके हिसाब से मिट्टी तयार कर लेंगे तो इसके लिए 30% नॉर्मल सोयल लीजिए 30% सैंड लीजिए और 40% कमपोस्ट लीजिए मैं यहां पर गोबर की खाद यूज की हो एक साल की पुराना गोबर की ख ठीक है आप जैबी खाद या भर्मी कमपोस्ट आपके पस जो अभैलेबल है आप वही यूज कर सकते हैं उसके साथ कुछ मिला लेंगे वह हम आपको दिखा रहे हैं यह देखिए यह हैं सर्सू की खली मस्टरड के पाउडर इसको एक चमच लेंगे यह हैं चूना लाइम होगाल है चूना को तो यह एकछ लेंगे भांट म इसको बॉन मील इसको 2 चमच लेंगे और यह है सुखी हुई चाय के पत्ति इस चाय के पत्ति को एक मुठ़ी लेंगे इसके साथ और चीज द्योंगे 5 20 मास्टन कских कंद्ब दो आवां आभे मेरे पास नीम के, खली है नहीं, लॉकडाउन के बज़ा से मार्केट में हर चीज नहीं मिल रही है, तो इसलिए मैं नहीं दिखा पाई रही हूं आपको अभी, लेकिन कोई बात नहीं, आपके पास अगर है, तो मिला ये, आपके पास अगर नहीं है, तो बाद में भी मिला सकते हैं, तो ये सब अभी चीज एक साथ अच्छे से मिला लेजिए मिट्टी के साथ बहुत अच्छे से मिला लेजिए उसके बाद पौधे को पॉटिंग कीजिए अभी पॉटिंग करने के बगत जब आप पौधे को लगा रहे हैं तब एक विशेज बाद ध्यान में रखेगा फ्रेंट्स यह यह अनार का पौधा है नहीं एक जोरा का पौधा है लेकिन हम आपको समझाने के लिए इसके हिल्ग लेंगे जैसे यह पौधा मैं नरसरी से लाई हूँ इसको मैं लागाऊंगी गंवे में तो जब पौटिंग करेंगे तब खास ध्यान रखेंगे कि यह जो तना है यह जो देंगे तो यह पौधा जैसा है ऐसा ही रह जाएगा इसका ग्रोथ होगा नहीं बिल्कुल भी तो इस बात को बहुत ध्यान में रखेंगा फ्रेंड्स यह आपको कोई नरसरी वाला नहीं बोलेगा कोई भी अच्छा गार्डेनर नहीं बोलेगा मैं अपनी 10 साल की गार्ड कैसे देंगे तो जिस दिन लगाया उसके ठीक पंदरा दिन के बाद से हम इसको मस्टर्ड केक जो लिक्वीड फर्टिलाजर होता है वो प्रवाइट करेंगे कैसे देंगे नहीं 100 ग्राम मस्टर्ड केक पाउडर एक लीटर पानी में फिगो लेंगे चार दिन उसको रखें पास हुआ उसका 200 या 200-200 ml फर्टिलाजर गमले में देंगे अभी आपका गमले अगर बरा साइज है तो 300 दे सकते हैं 300 ml और आगर आपका पौट एकदम छोटा है जैसे पौधा भी लागा है बहुत छोटा पौधा है तो देर सो एमल भी दे सकते हैं फ्रेंट्स थोड़ा बहुत खुद को समझना पड़ता है अपने सिचुएशन के हिसाब से ठीक है तो यह गया खाना का बात अभी देख लेते हैं कि इसमें कीरे माकोरे की प्राब्लिम क्या आता है देखिए फ्रेंट्स यह जो पौधा है यह मेरे पास एक साल से है लेकिन मैं इसमें कभी भी ए एक भी कीरे माकोरे कुछ भी नहीं देखा देखिए इसका हर ब्रांच हर पत्ती कितनी हेल्दी है एकदम साफ सुत्रा है देखिए फ्रेंट्स हो सकता है कि मैं मैं रेगूलार इंटर्भेल में नीम तिल स्प्रे करती हूं इसलिए हो सकता है कि मेरे पाउधे में ज्यादा क जे मकोरे नहीं आता है तो आप भी आइसाइए कीजिएगा फ्रेंड्स हर 12 से 15 दिन के गैप में नीमतिल स्प्रेक कीजिएगा कैसे करेंगे थोरा बता दू एक लीटर पानी में एक चम्मच नीमतिल लेंगे आधि चम्मच लीक्वीड शोप कोई भी लीक्वीड शोप आप ले सकते हैं हैं तो पानी साबुन लिक्वीड शोप और नीमतिल एक साथ अच्छे तरह से मिला लीजिए एक स्प्रे बटल में भरके अच्छे तरह से आप पूरे में स्प्रे करतीजिए तो इससे क्या होगा आपके गार्डेन में किरेमा कोरे नहीं रहेंगे तो यह हो गय गार्डेनिंग की बात अभी जान लेते हैं कि अनार की न्यूट्रिशन वालू क्या है अनार में भीटामीन A, भीटामीन E, भीटामीन C और फॉलीक असिड पाया जाता है यह बजन घटाने में सहाख होता है अनार ब्लाड प्रेशर को कम करता है इसमें एंटिए अक्सिडे आनार cancer cell को damage करने की समता रखते हैं, आनार खाने से digestive system ठीक रहता है, आनार जोरों के दर्द को भी ठीक करते हैं, जोरों में जो दर्द की सिकायत होता है जिन लोगों को और लोग भी अगर regular आनार लेंगे आनार से बन करेंगे तो उन लोगों को काफी लाब मिल सकता है और आन सबी लोगों को पता है तो अनार हम लोग कोई भी खा सकते हैं चाहे बीमार हो चाहे बच्चे हो चाहे बुजुर्ग हो अनार बहुती लाब्दायग बहुती निउट्रिसास एक फ्रोट हैं अभी जान लेते हैं कि बास्तू या जोतिस में अनार की जो पौधे है उसका क्या महत्वा है अब सभी लोग जानते हैं कि अनार के पौधे में माता लक्षमी जी की बास होती है इसलिए बोलते हैं जिस घर में अनार की पौधा हो उस घर में कभी धन संपदा की कमी नहीं आती है खाना मतलब अन्य की कमी कभी नहीं होता है और क्योंकि अनार के पौधे से पॉजिटिव एनरजी की संचार होती है तो इसलिए बोला जाता है कि जहां अनार का पौधा होता है वहां के लोगों के सरी में बीमारी ये सब भी कम होता है और वहां का माहुल भी बहुत स्वस्त रहता है लोग हसी-खुसी जिन्देगी जीबाते हैं ऐसा बोला जाता है और एक विशेश बात ये जो अनार का फूल आप देख रहे हैं अनार के फूल आप अगर सहद में चरा के सहद मतलब हनी हनी में अगर डुबो के आप सिव जी को चराते हैं तो इससे आपको सिव जी का विशेश क्रीपा प्राप्त होता है बोला जाता है कि हर सोंबार अगर कोई ये उपाय करते हैं तो उसको सिव जी का विशेश क्रीपा प्राप्त होती है और उसकी जीन्देगी सांतिपूर होती है तो फ्रेंस आज का वीडियो रहीं तक अगर आप मेरी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में जरूर सियार कीजिएगा ताकि इसका जो इनफर्मिशन है सब के पास पहुँच सके और सब लोग पीसफुल जिन्देगी जी सके तो नमस्कार टाटा झाल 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 झाल